तो अगर आप अपना weight loss करना चाहते हैं, हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी बनाना चाहते हैं तो ये वाली रेसिपी आपके लिए है। तो हरे वाले मूंग लेंगे और इसे हमें पूरी रात के लिए भिगो के लेना है। तो मैं ये जो रेसिपी है इसे ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ। आप इसे शाम के नाश्ते के लिए भी बना सकते हैं। भिगोए हुए हरे मूंग डाल देते हैं एक ब्लेंडिंग जार में। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची भी ऐड कर देंगे साथ में। तो अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे हमें दरदरा पीस लेना है और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमारा कोर्स हरे मूंग का मिक्सचर तैयार है। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम ओट्स लेंगे। तो आधा कप जितने ओट्स लिए हैं। ब्रेकफास्ट के लिए परफेक्ट है ओट्स। तो ओट्स को हम ना थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे ताकि ये हल्के से क्रंची हो जाए। तो एक पैन में डाल देते हैं ओट्स आधा कप। थोड़ा सा इसमें हम डाल देते हैं जीरा ताकि ये भी हल्का सा रोस्ट हो जाए। इसकी जगह पे आप भुना हुआ जीरे का पाउडर भी ले सकते हैं। तो लो फ्लेम पे ही पाँच मिनट के लिए मैंने ओट्स को हल्का सा रोस्ट कर लिया था। फ्लेम जो है लो रखेंगे, ये बहुत जल्दी ब्राउन हो जाते हैं। तो चलिए हमारे जो ओट्स हैं हल्के से क्रंची हो चुके हैं। इसे हम डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में और इसका हमें एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पे हमारा ओट्स पाउडर रेडी है और ओट्स से हमारी ये जो रेसिपी है और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी। तो पिसे हुए ओट्स को हम ऐड कर देते हैं हरे मूंग के साथ। थोड़े से वेजीज ऐड करेंगे तो बारीक चॉप किया हुआ प्याज, बारीक चॉप की हुई पत्ता गोभी और बारीक चॉप किया हुआ गाजर ले लेंगे। तो ये एक एक चम्मच जितना ही लेना है। साथ में डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया और इस मिक्सचर को अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। इसमें हम थोड़े से स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और इसके साथ इसमें हम डाल देंगे पिंक सॉल्ट। तो आप रेगुलर सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं, टेबल सॉल्ट। और थोड़ा सा आमचूर ऐड कर देंगे चटपटापन देने के लिए। और इसके साथ इसमें हम ऐड करेंगे सफ़ेद वाले तिल, ये भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो एक या दो बड़ा चम्मच भर के आप डाल दीजिए सफ़ेद वाले तिल। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें से इस तरह से छोटी साइज़ की हम कटलेट बना लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे जो कटलेट्स हैं ये बना लेंगे। तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी और क्विक वाला ब्रेकफास्ट है। इसे आप टिफ़िन में पैक करके भी लेके जा सकते हैं। तो एक पैन में डाल देंगे बहुत ही थोड़ा सा तेल। पैन को ब्रश कर लेंगे तेल से। और इसे आप ऑयल फ्री भी बना सकते हैं या एयर फ्रायर में भी आप इसे फ्राई कर सकते हैं। और फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे।
और ये जो टिक्किया है, इसे हम फ्राई करेंगे, शैलो फ्राई, उलटते पलटते हुए, जब तक कि इस पर गोल्डन सी क्रिस्प लेयर आ जाए। तो इसे आप एक पैनकेक का भी शेप दे सकते हैं इसी मिक्सचर को। तो कुछ सात से आठ मिनट के लिए इसे हमें उलटते पलटते सेकना है ताकि अंदर से अच्छे से ये कुक हो जाए, कच्ची ना रहे। तो अगर ये हेल्दी और टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो जल्दी से कमेंट में हेल्दी लिख लीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, पेज को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। इसे आप सर्व करिए हरी चटनी के साथ या तो केचप के साथ। तो इस रेसिपी को आप भी इस तरह से ट्राई ज़रूर करना। रेसिपी वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर, कमेंट, फॉलो करना ना भूलिएगा। तो चलिए जल्द मिलेंगे एक और ऐसी हेल्दी यमी टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।